जापान की सोनी के साथ दोस्तों डील हुई थी जो Zee Entertainment की, वो अभी फ्लॉप हो गई है। तो दोस्तों डील कैंसिल हुई तो उसी की वजह से स्टॉक में नेगेटिविटी देखने को मिली है, जहां पर एफ I I buying जो है वो सेल हो रही है, डी I I buying जो सेल हो रही है, मैं आपको दिखाता हूँ, ध्यान से देखिएगा। दोस्तों जून 2023 का यहाँ पर क्वार्टर ओपन किया है, पिछले एक साल पहले का। यहाँ पर 33 परसेंट एफ I I है, 30 percent D I I mutual fund है, 22 परसेंट यहाँ पर रिटेलर है, 10 परसेंट डी I I है और प्रोमोटर 3 परसेंट है। तो ध्यान से देखिएगा 2024 के अंदर क्या चल रहा है। तो 2024 की बात करेंगे तो यहाँ पर रिटेलर 54 परसेंट हो गए हैं, एफ I I ने यहाँ पर 15 परसेंट स्टेक सेल किया है, म्यूचुअल फंड ने 15 परसेंट स्टेक सेल किया है, डी I I ने अपना स्टेक सेल किया है, प्रोमोटर वही के वही है। तो ये है F I I, D I I, mutual fund ने अपना माल बेच के रिटेलरों को पकड़वा दिया है। तो ये कुछ है, उसकी वजह से स्टॉक में नेगेटिविटी बनी है। तो अगर कोई बड़े ग्रुप्स इसमें बायर नहीं होंगे तो दोस्तों स्टॉक में यहाँ पर सेलर सेलिंग ही देखने को मिलेगी। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है जो समझनी चाहिए सभी को। तो कंपनी के प्रॉफिट के अंदर भी यहाँ पर थोड़ा डाउन देखने को मिला है। 2022 के अंदर 1100 करोड़ का प्रॉफिट था और 2023 के अंदर दो सौ इक्यावन करोड़ का प्रॉफिट है। लास्ट क्वार्टर की बात करेंगे तो लास्ट चार क्वार्टर के अंदर भी यहाँ पर ठीक ठाक प्रॉफिट देखने को मिला, पर जून के क्वार्टर के अंदर 118 करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला है। तो दोस्तों अगर नेक्स्ट क्वार्टर में अगर अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिलता है, अगर कोई और बायर कोई और पार्टनरशिप होती है, तो यहाँ पर अगर जो कोई बड़ा ग्रुप अगर बाइंग के लिए आता है कंपनी को, तो आगे जाके आपको अच्छा खासा बिजनेस भी देखने को मिल सकता है। और दोस्तों स्टॉक में जो स्टेक अगर लेता है तो स्टॉक में भी उछाल देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ऐसे स्टॉक से अभी दूर रहने की सलाह देता हूँ। अगर आपको अपने एक्सपर्ट या अपने ब्रोकर से राय लेनी हो तो ले सकते हो। अगर स्टॉक में अगर जो पॉजिटिविटी देखने को मिलती है तो अगला लेवल आपको वन फोर्टी फाइव के आसपास देखने को मिलेगा और दूसरा लेवल one fifty, one fifty five के आसपास देखने को मिल सकता है। तो वहाँ से शॉर्ट टर्म का प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। बाकी आपको इन्वेस्टमेंट करना हो तो आप अपने एक्सपर्ट या अपने ब्रोकर से राय ले सकते हो। शेयर मार्केट की लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये जो खबर थी जो मैंने आपको अच्छे से बताई है, तो इसी की नेगेटिव असर की वजह से यहाँ पर कुछ ये नेगेटिव देखने को मिला था स्टॉक, जहाँ पर कभी ऑपरेट होता है तो दोस्तों अच्छा खासा रैली देखने को मिलती है, यहाँ पर देख सकते हो। और दोस्तों फिर जब डाउन में जाता है तो कंटिन्यूसली ये स्टॉक यहाँ पर डाउन ट्रेंड दिखा है। तो दोस्तों वीडियो इंपॉर्टेंट थी इसलिए आपको समझाया है, तो ध्यान से देखिएगा, समझिएगा और अपने एक्सपर्ट या अपने ब्रोकर से राय लेके इन्वेस्टमेंट करें।